नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त रोहिताश यादव। safemoon जीरो हो गया, यही कुछ कमेंट आ रहे हैं, तो मैं कहा चलो आपको बता देते हैं आखिर क्या है इसके बारे में। दूसरा, लिक्विडेशन सही सलामत चल रहा है, वो भी आपको समझाते हैं कैसे चल रहा है, मार्केट में जो चल रहा है वही चीज़। और कल मैंने आपको कहा था कि मैं बेबी डॉज की आपकी थोड़ी सी डिटेल बता देता हूं कि कितना क्या बर्न हुआ है और आगे क्या हो सकता है। तो चलिए वन बाई वन सबको कवर कर लेते हैं। अगर जानकारी अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। चलिए पहले लेते हैं मार्केट के बारे में, आखिर मार्केट में चल क्या रहा है। अभी जब मैं करंट में वीडियो बना रहा हूं तो उस टाइम तक बीटीसी हाल जो है 28,400 के आसपास चल रहा है। और अगर आपने मेरा मॉर्निंग का वीडियो देखा होगा, वैसे वो मेरी इच्छा नहीं थी वीडियो बनाने, लेकिन कुछ था भी नहीं सुबह, लेकिन फिर भी जो चीज़ चल रही थी मैं कहा चलो वो थोड़ा सा आपके सामने रख देता हूं, तो थोड़ा सा अलर्ट आप हो जाओगे पहले से। तो देखिए, मैंने आपको वहां लिक्विडेशन के बारे में बहुत क्लियर कट समझाया था और वहां यह भी कहा था कि मार्केट कहां तक जा सकता है और वहां जाएगा तो कितना लिक्विडेट होगा, और हुआ भी लगभग वैसा ही है। देखिए 27,600 तक अभी ये बीटीसी गया और वहां भी यही है, 27,700 800 मैंने बोला था, और वहां तक बीटीसी उससे और नीचे ही चला गया। ठीक है, 27,600, और यहां से फिर से यू टर्न मार दिया। अब बीटीसी आपका 28,400 चल रहा है अभी करंट में। तो आप ये देख लीजिए, सुबह साढ़े साढ़े पांच और साढ़े छह के आसपास बीटीसी का प्राइस था 28,100, और उसके बाद घट के आया 27,600 के आसपास, और वहां से फिर से यू टर्न मार के आपका 28,400 फिर से वहीं पहुंच गया जहां पर था। यानी कि ये 800-900 डॉलर का लिक्विडेशन कंफर्म होता है कि होना ही होना है। ये एक्सचेंज और वेल्स को सब पता होता है कि पैसा कहां पर ज्यादा है। और मैं हमेशा आपको यह बात समझाता हूं कि जहां पर 800, 900, 1000 डॉलर का लिक्विडेशन जहां भी होगा वहां वेल्स काट के रहेंगी, चाहे कुछ हो जाए, और वो ऐसा ही होता है। ये देख लीजिए ना, अब 2-3 घंटे में कर दिया काम उन्होंने, उनका काम, उनका पैसा बन गया। यहां हिसाब लगाते रह गए, लेकिन उन्होंने अपना पैसा छाप लिया। और ये चीज आप सुबह वाले वीडियो में देख सकते हैं, जो Crazy crypto MINTOO पर दिया है, आप उसमें देख सकते हैं कि ये क्या होगा। अब अट्ठाईस हजार पांच सौ, अट्ठाईस हजार आठ सौ यहां तक बीटीसी आएगा, देखना ये जो है बीटीसी का प्राइस अब उम्मीद है कि वहां तक जाएगा और वहां से फिर एक थोड़ा सा डाउनफॉल लेगा, वही 800-900 डॉलर वाला, और उसके बाद फिर से काट के फिर ऊपर। तो ये काट पीट चल रही है अच्छी खासी, ठीक है। तो आप थोड़ा ध्यान रखिएगा, मैं तो यही कहूंगा, क्योंकि थोड़ा सा क्योंकि वेल्स का गेम तो वेल्स का गेम है, केवल आप एक्सचेंजों पर देखिए कि कहां पर लॉन्ग और शॉर्ट्स ज्यादा लगे हुए हैं, बस इतना काफी है। उसी से सब समझ में आता है मार्केट का हाल क्या होने वाला है। अब बहुत से उस पर Telegram पर कमेंट से सर safemoon जीरो हो गया, safemoon ने स्कैम कर दिया, ये कर दिया, वो कर दिया। भाई मुझे तो ऐसा कुछ नहीं लगा, जो एज यूजुअल उसमें चल रहा है वैसा ही चल रहा है। अभी करंट में प्राइस safemoon का जो है जीरो, और रुपए में अगर बताता हूं तो zero point zero one three two रुपए में चल रहा है। तो भाई जीरो तो होने का कोई मतलब ही नहीं था।
जैसा चल रहा है, जो मार्केट का हाल है वैसा ही है। और safemoon में अभी हाल फिलहाल कोई ऐसी तेजी भी आपको नजर नहीं आई जो कभी आप ये कहोगे अजी बहुत तेजी थी, वहां से प्राइस इसका नीचे गिर गया है, तो वो चीज़ तो देखो safemoon में कभी हाल फिलहाल में नजर ही नहीं आई। तो देखिए safemoon तो अपना जैसा चल रहा था अपने ट्रैक पर वैसा ही चल रहा है, न इसमें तेजी थी न मंदा है, ये एक नॉर्मल सा प्रोजेक्ट चल रहा है जैसा चल रहा है वैसा। तो जीरो वाली बात गलत है कि जीरो हो गया। तो ये जिसने भी कमेंट वहां फैला रखा है Telegram पर वो झूठ फैला रखा है, ऐसा कुछ नहीं है। अब आते हैं हम मेन टॉपिक अपना जो था बेबी डॉज का, जो मैंने आपको कल ही कहा था, क्योंकि कल इसकी एक मैसिव बर्निंग हुई थी, क्योंकि कम्युनिटी ने बर्न किया, उसके बाद फिर उसके एवज में पांच टोकन जो है <clears throat> एक के बदले में पांच टीम ने बर्न किया। तो उसके बाद फिर बहुत सारे कमेंट है, सर कितना क्या अब ये बर्न हो गया, क्या बचा है इसमें, या क्या हो सकता है। चलो थोड़ा सा मैंने कहा आपने पूछा तो बता देते हैं। अब बेबी डॉज में अब तक टोटल बर्निंग हुई है 48.77% टोटल। अगर मैं इसको बताता हूं टोकन्स में तो 204.8 क्वाड्रिलियन ये आपका टोटल जो है बर्न हो गया है। सर्कुलेशन सप्लाई आपकी 215 क्वाड्रिलियन की अभी भी है। <clears throat> और आपका अगर कल का मैं आपको अगर हिसाब बताऊं तो कल जो था इक्यावन ट्रिलियन एक तरह से जो पीछे स्वैप पर कम्युनिटी ने बर्न किया, ठीक है, उसके एवज में एक के बदले में पांच टीम ने बर्न किया, मतलब हुआ दो सौ सत्तावन ट्रिलियन का। ये तो हो गया जो कम्युनिटी के बदले में टीम ने बर्न किया। अब और भी महीने में बर्निंग हुई जो ट्रांजैक्शन के जरिए होती है, और भी बहुत से तरीके होते हैं उसके जरिए जो बर्निंग होती है, वो अपनी बर्निंग अलग से थी 310 ट्रिलियन की। यानी ये अगर हम पूरा पूरा अगर ये मिला दें तो लगभग ऐसा हाफ क्वाड्रिलियन के आसपास की बर्निंग एक महीने में हुई। आपको एक चीज और कहना चाहूंगा, ये जो इक्यावन ट्रिलियन है कोई बहुत ज्यादा नहीं है, क्योंकि जो कम्युनिटी है सत्रह लाख सोलह हजार चार सौ सात होल्डर हैं आज की डेट में। उस हिसाब से देखा जाए तो इक्यावन ट्रिलियन कोई बहुत ज्यादा नहीं है। यहां देखिए जो ज्यादा फर्क पड़ेगा कम्युनिटी के बर्न करने से ज्यादा फर्क पड़ेगा, क्योंकि टीम ने तो पहले ही कह रखा है आप जो बर्न करोगे उसका पांच गुना हम कर देंगे। तो अब अगर ये एक क्वाड्रिलियन के आसपास अगर कम्युनिटी सारा मिलके बर्न करे और फिर इनको पांच क्वाड्रिलियन अलग से बर्न करना पड़ेगा, तो कुल मिला के छह क्वाड्रिलियन बर्न होगा। तो ये होता है एक मैसिव बर्निंग जिसे कहते हैं। लेकिन अगर देखा जाए तो यहां कहीं ना कहीं कम्युनिटी ने जो है ना डिसअपॉइंट किया, कम्युनिटी ने उतना साथ नहीं दिया बर्निंग में जितना शायद सबको उम्मीद थी। अब यहां एक चीज और निकल के आती है, देखिए जो फैक्ट है वही है, बेबी डॉज में जो होल्डर है कहीं ना कहीं छोटे इन्वेस्टर हैं, बहुत बड़े-बड़े इन्वेस्टर की संख्या कम है। जो होगी वो देखिए बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स के जरिए ही होगी, छोटा इन्वेस्टर ज़्यादा बर्निंग नहीं करेगा। तो अब यहां पर जो 17,16,000 ये जो होल्डर हैं, इसमें आप ये मान के चलें कि छोटे <clears throat> होल्डर इन्वेस्टर ज़्यादा हैं, इस वजह से आप ये वाली जो बर्निंग है ना, कम्युनिटी बर्निंग, ये उतनी ज़्यादा की उम्मीद शायद नहीं है। हर महीने यही होगा मेरे ख्याल से 50 ट्रिलियन, 60 ट्रिलियन या ज़्यादा ज़्यादा हो जाएगा तो मुझे लगता है 70 ट्रिलियन तक, मुझे नहीं लगता कि इससे ऊपर ज़्यादा ये 100 ट्रिलियन भी कभी पहुंचेगा। डिपेंड करता है सब कम्युनिटी पर कि कम्युनिटी कितनी बर्न करती है। वो ज़्यादा बर्न करेगी तो टीम तो ऑटोमेटिकली उसी के एवज में ही बर्न करेगी। अब अगर हम इसका 3 महीने का रिकॉर्ड देखते हैं तो 3 महीने में लगभग 3.7 क्वाड्रिलियन बर्न हुआ है अब तक पिछले 3 महीने में। 6 महीने में 5.9 क्वाड्रिलियन, तो यहां एक एवरेज आपका निकल के आ रहा है लगभग 1 क्वाड्रिलियन एक महीने में। यही देख रहे हैं ना आप, 6 महीने में 5.9 क्वाड्रिलियन, तो आप अंदाजा लगाइए कि लमसम 1 क्वाड्रिलियन आपका एक महीने में बर्न होता है। देखा जाए तो 1 क्वाड्रिलियन काफी अच्छी संख्या है, खराब नहीं है 1 क्वाड्रिलियन का बर्न हो जाना। ये ज्यादा हो सकती है वही अगर कम्युनिटी ज्यादा बर्न करे तो, डिपेंड करता है कम्युनिटी कितना साथ देती है आगे। ये तो चलो पहला महीना था, मैं भी हो सकता है कि बहुतों को ना पता होगा, बहुतों को ये देख रहे होंगे कितना होता है, तो शायद अब यहाँ थोड़ा मोटिवेट हो तो ज़्यादा बर्न करें। ये एक्चुअली 2-3 महीने बाद ही आपको थोड़ा सा क्लियर कट होगा कि कम्युनिटी कितना साथ दे रही है बर्निंग में। और बताना चाहूँ कि जैसे अब ये 215 हमारे पास क्वाड्रिलियन सर्कुलेशन में है भाई, 215 216 क्वाड्रिलियन ही बचता है टोटल सप्लाई सारी सब मिला के। तो अब इतनी सप्लाई में से देखिए ऐसा तो नहीं कि सारी बर्न हो जाएगी भाई, बहुत सी सप्लाई मार्केट में रहेगी, ऐसा नहीं कि सारी बर्न हो जाएगी, और ना ही कोई टोकन सारी बर्न कर सकता है। अगर मैं ये कहूं कि हम 216 क्वाड्रिलियन मानते हैं, उसमें से 6 क्वाड्रिलियन हम छोड़ देते हैं कि चलो हम इसको शेष रखेंगे 6 क्वाड्रिलियन, लेकिन 6 क्वाड्रिलियन सप्लाई भी बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा। जो बर्न हो रहा है वो हमारा 1 क्वाड्रिलियन पर महीने के हिसाब से बर्न हो रहा है। बचा कितना हमारे पास 210 क्वाड्रिलियन, क्योंकि 6 क्वाड्रिलियन हमने छोड़ दिया कि इतनी सप्लाई तो मिनिमम कम से कम मान के चलो प्रोजेक्ट में रहेगी रहेगी। तो 210 क्वाड्रिलियन और अगर हम 1 क्वाड्रिलियन पर महीने का बर्न करते हैं तो भी लगभग 17-18 महीने साल चाहिए, कम से कम 17 से 18 साल और चाहिए इस प्रोजेक्ट में, तब आपकी सप्लाई बचेगी लगभग 6 क्वाड्रिलियन के आसपास। अब देखिए बर्निंग का हिसाब बेबी डॉज का, लेकिन क्या है कि प्रोजेक्ट बड़ा है, प्रोजेक्ट में सप्लाई बहुत ज़्यादा है, तो साल तो लगेंगे। आप ये कहोगे बहुत जल्दी सब कुछ हो जाएगा, ऐसा नहीं है।
डिपेंड करता है बर्निंग के ऊपर कि बर्निंग कौन कितनी ज़्यादा जल्दी करता है। अब वही है कि यहाँ कम्युनिटी अगर ज़्यादा बढ़ा दे या डेवलपर ये बोल दे ठीक है जी आप एक टोकन करोगे हम पचास टोकन करेंगे आपके एक के बदले में, तो उसी हिसाब से बर्निंग भी ज़्यादा हो जाएगी, उसी उसी हिसाब से आपके साल भी कम हो जाएंगे। तो डिपेंड करता है बर्निंग कितनी ज़्यादा होती है। लेकिन फिलहाल का जो सिनेरियो है आज का, जब मैं वीडियो बना रहा हूं मैं उस हिसाब से बता रहा हूं कि अगर हम छः क्वाड्रिलियन सप्लाई को मान लेते हैं प्रोजेक्ट में छोड़ के और दो सौ दस क्वाड्रिलियन को बर्न करना है तो भी हमारे पास सत्रह से अठारह साल का समय और चाहिए, तब साहब ये इतना हो पाएगा। लेकिन अब वही सारी बात घूम के आ जाती है, हमें क्या करना चाहिए? हमें तो कुछ नहीं करना चाहिए साहब, सीधी सी बात है, अपना एक फंडा अलग है। लॉन्ग टाइम हमने पहले से छोड़ा हुआ है, चाहे वो अब दस साल लगे या पंद्रह साल लगे, वो एक अलग मैटर है। प्रॉफिट वाला अपना सीन जो दूसरा है वही सबसे बेस्ट है, आप उसको अपना के चलिए, वही आगे आपके काम आएगा। देखिए लॉन्ग टाइम प्रोजेक्टों का कुछ पता नहीं होता कौन सा प्रोजेक्ट रहेगा कौन सा खत्म हो जाएगा। अब सपोज के तौर पे मैं आपको आ, एक अभी जब मैं वीडियो बना रहा था उसी टाइम की न्यूज़ थी कि आर्बिट्रम में बहुत कुछ कुछ गड़बड़ चल रहा है, लेकिन मैंने वो डिटेल पूरी देखी नहीं है, जब तक देखूंगा नहीं तब तक आपको ज़्यादा कुछ बोलूंगा। लेकिन उसमें वही चला रहे सर इसने स्कैम कर दिया, इसका प्राइस बहुत नीचे जा रहा है, पैनिक सेलिंग हो रही है। आर्बिट्रम तो अभी आया है, जुम्मे जुम्मे चार दिन हुए उसको, तो अच्छा खासा उसने एयर ड्रॉप दिया है और उसमें अभी से ऐसा सब कुछ चलने लगा। हकीकत क्या वो तो देखिए अभी नहीं पता, कि कोई डिटेल मुझे नहीं मालूम है, लेकिन आप लोगों के कमेंट पड़े तो वो ये देखिए साहब प्रोजेक्ट का कुछ भरोसा नहीं है, कब कौन से प्रोजेक्ट में क्या बीमारी लग जाए कुछ नहीं पता। तो बेहतर वही है लॉन्ग टाइम के लिए छोड़ दीजिए, एक risk लेके कि मिल जाएगा तो ठीक है, नहीं मिलेगा तो जाने दो। बाकी जो अपना प्रॉफिट वाला सीन है उसको कंटिन्यू रखिए, जहां भी प्रॉफिट मिलता है लेते रहिए, सबसे अच्छा तरीका वही है। तो चलिए वीडियो कैसा लगा जरूर बताइएगा, बाकी फिर मिलते हैं शाम को, नमस्कार।